नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। उम्मीद करती हूँ आप सभी भी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, जिन कपल को प्रेगनेंसी कंसीव नहीं होती है, महिला हो या फिर पुरुष हो, सबसे पहली बात कि उनको कई डॉक्टर्स भी रिकमेंड करते हैं और कई बार आपने कई सारे वीडियो में भी देखा होगा कि शतावरी पाउडर के बारे में आपको बताया जाता है कि उसको आपको लेने से बहुत फ़ायदा मिलेगा। नो डाउट शतावरी पाउडर एक बहुत ही अच्छा हर्ब है, आयुर्वेदिक चिकित्सा में इसका बहुत अधिक इस्तेमाल किया जाता है, ये बहुत ही अच्छा वनस्पति होता है। लेकिन अगर आप केवल और केवल प्रेगनेंसी कंसीव करने के लिए इसकी इस्तेमाल कर रहे हैं या करती आ रही हैं तो आपको आज का वीडियो ज़रूर देखना चाहिए, क्योंकि इसकी मात्रा कितनी लेनी है ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है। साथ ही साथ क्या इसको बिना डॉक्टर के एडवाइस के आप ले सकते हैं, ये भी आपके लिए जानना ज़रूरी है, क्योंकि शतावरी पाउडर का अगर आप जिस मात्रा में उसे लेना है उससे ज़्यादा सेवन कर लेते हैं तो वो फिर बहुत ज़्यादा आपके लिए नुकसानदेह भी हो सकते हैं। कुछ ऐसे कंडीशन होते हैं जिसमें शतावरी पाउडर लेना ही नहीं चाहिए। शतावरी पाउडर उन महिलाओं को बिल्कुल भी रिकमेंडेड नहीं होता है जिनको हाइपोथायराइड की प्रॉब्लम होती है। तो अगर आपको हाइपोथायराइड है तो शतावरी पाउडर आपको नहीं लेना है। साथ ही साथ जो महिला प्रेग्नेंट होती हैं उनको भी शतावरी चूर्ण का सेवन नहीं करना है। शतावरी के फायदे कैसे कैसे मिलते हैं, अगर हम बात करें कि आपको बच्चा कंसीव करना है तो सबसे पहली बात कि शतावरी पाउडर के सेवन से जो एंजाइटी होती है, डिप्रेशन होता है, वो बहुत हद तक घट जाता है। शतावरी पाउडर आपके माइंड को बिल्कुल रिलैक्स करता है और जिसकी वजह से स्ट्रेस लेवल कम होता है, और स्ट्रेस लेवल जैसे ही कंट्रोल हो जाता है वैसे ही हार्मोन्स आपके बहुत ही अच्छे से बैलेंस्ड काम करने शुरू कर देते हैं। दूसरी बात कि शतावरी पाउडर फीमेल और मेल दोनों को ही लेने की सलाह दी जाती है, क्योंकि इससे रिप्रोडक्टिव हेल्थ अच्छा होता है, यानी कि egg की क्वालिटी अच्छी होती है या फिर स्पर्म की गुणवत्ता यानी उसकी भी जो क्वालिटी होती है उसमें वृद्धि होती है। इसी के साथ साथ जिन महिलाओं को आर्थराइटिस की प्रॉब्लम होती है या फिर जोड़ों में दर्द की शिकायत है तो शतावरी पाउडर इसमें भी फायदेमंद साबित होता है। लेकिन इसकी मात्रा आपको कितनी लेनी है, तो अगर हम आयुर्वेदिक चिकित्सा पद्धति की बात करें तो डॉक्टर के गाइडेंस के अकॉर्डिंग इसे लेना चाहिए और इसे केवल एक मात्रा एक ग्राम के अकॉर्डिंग ही लेना चाहिए। इसकी जो मात्रा होती है वो एक ग्राम के अकॉर्डिंग ही आपको लेना चाहिए। यदि आप इसका सेवन बहुत ज़्यादा करते हैं, पाँच छः ग्राम अगर आप करते हैं या फिर आपको पता नहीं है कि इसकी कितनी मात्रा आपको लेनी है, तो इससे आपको स्किन संबंधित प्रॉब्लम्स हो सकती हैं और भी कई सारी परेशानियां होती हैं, गंभीर रूप से भी हो सकती हैं। इस वजह से अगर इस औषधि का आप सेवन कर रहे हैं तो किसी डॉक्टर की गाइडेंस में ही लें। ये एंटी इन्फ्लामेटरी गुणों से भी भरपूर होता है तो ये फ़ायदा तो देगा ही, लेकिन एक ग्राम ही आपको लेना चाहिए और किसी डॉक्टर के गाइडेंस के अकॉर्डिंग ही लेना चाहिए, क्योंकि इससे आपको कई बार एलर्जेटिक रिएक्शंस भी हो सकते हैं, दिखाई दे सकते हैं।
तो उम्मीद करती हूँ सारे ही डाउट आपके क्लियर हो गए होंगे। हाँ, काफ़ी सारे क्वेश्चंस ऐसे भी होंगे कि इसे कब लेना चाहिए और किस तरह से लेना चाहिए। तो देखिए, इसे दूध में मिला करके लिया जाता है। शतावरी पाउडर के एक ग्राम की क्वांटिटी के अकॉर्डिंग एक गिलास गुनगुने दूध में आप इसको मिला करके ले सकते हैं खाना खाने के बाद, वो भी डॉक्टर के रिकमेंडेशन से ही लीजिएगा, ये भी काफ़ी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। और हाँ, इससे प्रेगनेंसी बिल्कुल कंसीव होने में मदद मिलती है, ये भी बिल्कुल सच बात है। तो उम्मीद करती हूँ कि आपके डाउट क्लियर हो गए होंगे। काफ़ी अच्छे से आपको मैंने समझा दिया है कि शतावरी पाउडर आपको किस तरह से लेना है। और साथ ही साथ अगर आपकी फिर भी कोई क्वेश्चंस हैं तो आप मेंशन करिए कमेंट सेक्शन में। वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें फ्रेंड्स, और चैनल पे पहली बार आए हैं तो मेक श्योर सब्सक्राइब भी कर लें। हाँ, ये वीडियो आपको कैसी लगी है ये भी मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। Thank you.